ओम शांति। आज हमने बाबा के 8 दिसंबर के महावाक्य सुने। Aaj ki Murli के मुख्य इशारों को फिर से हम रिवाइज करेंगे। प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को विशेष यथार्थ याद की विधि को पक्का कराया है। कर्म करते करते बाबा को कैसे याद करें। बाबा ने हम सबको आज वरदान दिया होली हंस बनने का। आज दिन भर में मुख्य इशारों को अटेंशन देने के लिए हम उसे रिवाइज करेंगे। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाप जो है जैसा है उसे यथार्थ पहचान कर याद करो। बड़ी गहरी बात है, हा? बाबा जो है निराकार, जिसे भगवान परमात्मा कह के लोग पुकारते हैं, वो मेरे बाबा पिता बिंदु स्वरूप है, लेकिन गुणों में सिंधु है। बाबा मुझे पढ़ा रहे हैं, बाबा मुझे साथ दे रहे हैं, बाबा मुझे सत्य ज्ञान दे रहे हैं। ये है यथार्थ बाप को जानना, फिर उसे याद करना। इसके लिए अपनी बुद्धि को विशाल बनाओ। तो आज का अटेंशन, मुझे अपनी बुद्धि को विशाल बनाना है। विशाल अर्थात बेहद, छोटी-छोटी बातों को नहीं सोचना है, बेहद ज्ञान युक्त सोचना है। भगवान को गरीब निवाज कहा जाता है, तो बाबा ने कहा बच्चे मैं गरीब निवाज हूँ, ये महिमा है। अर्थात पतित आत्मा को पावन बना रहे हैं। तो मुझ आत्मा को बाबा की याद से स्वयं को पावन बनाना है।
बाबा समझाते हैं, डायरेक्शन देते हैं, सारा दिन मुझे याद करो, लेकिन स्थायी याद बच्चों की ठहरती नहीं है। पूरा न समझने के कारण भूल जाते हैं। इसलिए इस अवस्था को पक्का करना है। तो आज हम ये अटेंशन रखें, जैसे हम ट्रैफिक कंट्रोल पे हमारे समय निश्चित है ना, सुबह अमृत वेले साढ़े दस बजे, बारह बजे, साढ़े पाँच, साढ़े सात और रात्रि को साढ़े नौ बजे हम बाबा की याद में एकाग्र हो जाते हैं। अब हम ये प्रैक्टिस करें, बार बार याद करना हो सके हर घंटे, बल एक मिनट के लिए भी बाबा को याद करें। तो इसके लिए बाबा कहते हैं याद की यात्रा में स्वयं को पक्का करना है। बाबा बच्चों को ये इशारा दे रहे हैं, बच्चों में भी नंबरवार है। जैसे स्कूल में भी पढ़ाने वाले टीचर तो है, होशियार है, लेकिन पढ़ने वाले स्टूडेंट्स नंबरवार है। यहाँ भी बाबा कहते हैं बच्चों में नंबरवार है। अगर ज्ञान के विचारों में रहते हैं तो बोल भी वैसे ही निकलेंगे। तुम रूप बसंत बनते हो। ये हमारे टाइटल देते बाबा, रूप योगी बच्चे, बसंत ज्ञानी बच्चे। तो जो ज्ञान के चिंतन में रहते उनके बोल भी वैसे निकलेंगे। बाबा संगम युग पर आते हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए। अब बाबा कहते बच्चे पुरानी दुनिया परिवर्तन होनी है, इसलिए तुमको इस सारी पुरानी दुनिया से वैराग्य होना चाहिए। चेक करेंगे कहाँ तक मेरा मन और बुद्धि पुरानी दुनिया से हटा हुआ है। वैराग्य माना अब उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि यथार्थ ज्ञान मिला है कि सब कुछ परिवर्तन होना है, विनाश होना है, अब नई दुनिया आनी है। तुम जानते हो पुरानी दुनिया के बाद नई दुनिया आनी है। बाबा तैयारी करवा रहे हैं, बच्चों में नंबरवार है।
तुम्हें किसी को भी गुस्सा नहीं करना है, गुस्सा करने से दुख होता है। आज की धारणा नोट करेंगे। हाँ? रोज बाबा हमें कोई ना कोई एक धारणा पक्की कराते हैं, तो हम भी ये पुरुषार्थ करें कि आज बाबा ने जो मुझे धारणा पक्की कराई है आज के दिन पर मुझे उस पर पूरा अटेंशन रखना है, उसके लिए मुझे मेहनत करनी है। तो ये जैसे टीचर होमवर्क देते हैं ना स्टूडेंट को, फिर दूसरे दिन टीचर पूछते हैं कि दिया हुआ होमवर्क किया, तो यहाँ भी शिव बाबा सुप्रीम टीचर हमें होमवर्क देते हैं, तो हम सब ये लक्ष्य रखेंगे कि आज का होमवर्क मुझे आज पूरा करना ही है, उसके ऊपर मेहनत करनी है। तो आज अटेंशन देते बाबा, तुम्हें गुस्सा नहीं करना है, गुस्सा करने से दुख होता है, सामने वाली आत्मा को भी दुख होता है, तो उनसे हमें दुख के वाइब्रेशंस मिलेंगे, दुआएं नहीं मिलेगी। बाबा तो कहते बच्चे दुआएं लेनी है, जो मनसा वाचा कर्मणा किसी को दुख ही देते रहते हैं उसको कहा जाता है दुखी आत्मा। तो क्या अटेंशन रखेंगे आज? मन से भी किसी को दुख नहीं देना है, मनसा भी नहीं, वाचा भी नहीं, वाणी से भी ऐसे शब्द बोले कि किसी को दुख न हो, मधुर शब्द बोले। और कर्मणा, कर्म भी ऐसे हमारे सुखदाई हो, सबको सुख देना है। जैसे पुण्य आत्मा पापात्मा कहते हैं ना, हम तो स्वयं को पुण्य आत्मा बना रहे हैं। स्टूडेंट खुद समझते हैं कि हमारे कैरेक्टर्स कैसे हैं, हम गॉडली स्टूडेंट्स हैं ना। तो आज बाबा हमें होमवर्क दे रहे, बच्चे देखो हमारे कैरेक्टर्स कैसे हैं, अवस्था कैसी है, हम कैसे चलते हैं। वहाँ स्कूल में भी कैरेक्टर्स देखे जाते हैं ना, यहाँ भी हम कैसे चलते हैं, सबको मीठा बोलते हैं, कोई कुछ कहे हम उल्टा सुल्टा जवाब तो नहीं देते हैं। कितनी सूक्ष्म बात बाबा नोट कराते हैं। कभी होता है ना हम जल्दी में होते हैं या हम बिजी होते हैं, हमें कोई कुछ कहते हैं तो हम ऐसा जवाब दे देते हैं। आज बाबा कहते बच्चे चेक करो, हम उल्टा सुल्टा जवाब तो नहीं देते हैं। रखेंगे ना आज अटेंशन।
ये छोटे छोटे अटेंशन के बाबा के महावाक्य है जिससे हम दुआएं कमा सकते हैं। बाबा को कई बच्चे कहते हैं बच्चों पर गुस्सा आ जाता है, बच्चे ऐसा काम करते हैं ना तो गुस्सा आ जाता है। देखो बाबा क्या कहते, जितना हो सके प्यार से काम लो, कुछ भी हो प्यार से काम लेना है। भले गलत किया, उल्टा काम किया, लेकिन बाबा की श्रीमत मिल रही है, बच्चे प्यार से काम लो, गुस्सा नहीं करना है। देखो पढ़ाने वाला हाईएस्ट बाबा है, हुँ? तो ऊंची पढ़ाई पढ़ाते हैं ना, तुम यहाँ आए हो ऐसा ऊंच बनने के लिए। तो आज का ये अटेंशन, अब इसके लिए हम स्वयं ही स्वयं के लिए आज पक्का करेंगे, ये विधि से मुझे गुस्से पर कंट्रोल लाना है। तो बाबा ने आज विधि भी बताई है। यहाँ तुम शांति में बैठे हो ना, नौकरी आदि भी करते हो तो प्रैक्टिस करो। देखो विधि, हथ कार्डे दिल यार्डे, हाथों से काम करो, दिल बाबा की याद में रहे, मन से बाबा को याद करो। मिसाल दिया बाबा ने, जैसे आशिक और माशुक। हम्म? बाबा कहते बाप कौन है? हम्म? माशुक है ना। जैसे आशिक और माशुक गाए जाते हैं ना, कहाँ भी बैठे याद करते रहते हैं, रोटी खाते रहेंगे बस उनको याद करते रहेंगे। यहाँ भी बाबा कहते तुम्हें मन बुद्धि से बाबा को याद करना है, बस बाप को ही याद करते रहे। रूप बसंत बनकर मुख से सदा सुखदाई बोल बोलने हैं। फिर से अटेंशन दे रहे हैं। ये प्रैक्टिकल धारणा करने के लिए आज बाबा हमें वरदान दे रहे हैं। महसूस करेंगे, मैं आत्मा, शिव बाबा परम पिता आज मुझ आत्मा को वरदान दे रहे हैं, बच्चे होली हंस भव। क्या वरदान मिला? होली हंस भव। ये वरदान भी है और आज का स्वमान भी हम यही पक्का करेंगे। जैसे हंस कभी भी कंकड़ नहीं चुगते, रत्न चुगते हैं, ऐसे होली हंस किसी के अवगुण अर्थात कंकड़ को धारण नहीं करते हैं। होली हंस ही पवित्र शुद्ध आत्मा है, जहां पर अपवित्रता का नाम निशान नहीं। इसलिए हाँ, बाबा नोट कराते, कभी भी गलती से भी किसी के अवगुण धारण नहीं करने हैं। ठीक है, गलती से भी नहीं। तो ये विधि हो गई, मुझे होली हंस बनना है, बाबा की मत पर चलना है, तो होली हंस बुराई में भी अच्छाई देखे, किसी के अवगुण को नहीं गुण को देखे। फिर बाबा आज स्लोगन पक्का कराते हैं, सर्वंश त्यागी, अर्थात अपने पुराने स्वभाव संस्कार के वंश को भी त्याग करना। ये भी होली हंस इस स्वमान में धारणा आ जाएगी। मैं हंस हूं तो मुझे दूसरों की बुराई भी नहीं देखनी है, अवगुण नहीं देखना है। मैं हंस हूं तो मुझे स्वयं के पुराने स्वभाव और संस्कार के अंश को भी समाप्त करना है। तो आज बाबा ने बताए हुए ये महान लक्ष्य को सारा दिन हम स्वयं से पक्का करें। मुझे होली हंस बनना है तो हर निर्णय मेरे श्रेष्ठ होंगे। हंस बुद्धि, पवित्र बुद्धि, मुझे किसी के भी अवगुण को गलती से भी नहीं देखना है। यही सर्वंश त्याग है। आज बाबा ने रूप बसंत का टाइटल दिया है और इसलिए बाबा को आशिक बनकर के याद करना है। बाबा ने आज जो विधि पक्की कराई, कर्म करते हुए बाबा की याद रहे। तो आज अटेंशन रखेंगे, हाथ से कर्म होते रहे और मन से बाबा की याद रहे। याद भी कैसी?
जिसको आज बाबा ने यथार्थ याद कहा। मैं जो हूँ जैसा हूँ, मुझे जानकर यथार्थ रीति से प्यार से याद करना। तो आज के दिन हम अपनी याद को और अटेंशन वाली याद बनाएंगे। बाबा को यथार्थ रीति से याद करना, स्वयं से बातें करेंगे। सर्वशक्तिमान बाबा मुझ आत्माओं के पिता है, उसने मुझे अपना बनाया है। स्वयं भगवान मेरे टीचर बनकर मुझे पढ़ा रहे हैं। स्वयं से बातें करो हे आत्मा, जरा सोचो तुम्हारा साथी कौन है, तुम्हें कौन पढ़ा रहा है? स्वयं भगवान। कितनी प्राप्तियां हो रही है, कितना बड़ा वर्षा मिल रहा है। बस यही चिंतन में मगन हो जाए। मैं बिंदु आत्मा सिंधु बाबा के प्यार में आज आशिक बनकर मगन हो जाऊं। बाबा ने आज कहा बच्चे याद ऐसी हो, तो ऐसी प्यार भरी याद में मन को बार बार एकाग्र करें। हर घंटे कुछ एक सेकंड्स के लिए स्वयं को आज देखेंगे। मैं होली हंस हूँ, मैं सर्वंश त्यागी हूँ। पुरानी दुनिया, पुराने संस्कारों का त्याग करके मुझे बेहद का वैरागी बनना है। आत्मा समझ, बिंदु समझ, बिंदु बाप को याद करना है। वो भी कर्म करते, हाथों से कर्म होते रहे और बुद्धि रूपी नेत्र परम ज्योति में मगन हो जाए। आज इस प्यार भरी माशुक की याद का अनुभव करना है। बुद्धि से सभी के गुण देखने हैं। इसी विधि से क्रोध को जीत सकेंगे। आज बाबा ने कहा, बच्चे क्रोध नहीं करना है, प्यार से काम करना है। बाबा की याद से मैं आत्मा प्रेम स्वरूप बन अपने क्रोध के ऊपर विजय प्राप्त कर सकूंगी। यही प्यारे बाबा की शिक्षाएं स्वयं में धारण करें। ओम शांति।